Police Verification, passport बनवाने का वो महत्वपूर्ण पार्ट जिसके बिना आपका एप्लीकेशन अधूरा है। मतलब ये कि जब तक आपके एप्लीकेशन के ऊपर आपका passport पे Police Verification ना हो जाए आपके दिए हुए पतों पे, तब तक जो है आपका एप्लीकेशन को कंसीडर नहीं किया जाता है और आपका जो passport है वो बनकर आपके घर पे नहीं आता है। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो Police Verification जो होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट role play करता है और वो स्टेप ये डिसाइड करता है कि आपका passport बनेगा कि नहीं बनेगा। क्योंकि दोस्तों passport बनवाने में ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चरण होता है जिस पे प्रॉपर जो है उस व्यक्ति का जो इंडिविजुअल जिसने अप्लाई किया है उसका प्रॉपर जो है एक तरीके से उसकी जांच की जाती है, उसके नेशनैलिटी को चेक किया जाता है, ठीक है, आ, उसके कैरेक्टर को चेक किया जाता है ऑफकोर्स, और साथ ही साथ उसने जो एड्रेस प्रोवाइड किया है आ, अपने एप्लीकेशन में वो रियल में उस passport पे रह, आ, उस एड्रेस पे रहता है या नहीं। साथ ही साथ आ, उसके ऊपर कहीं कुछ क्रिमिनल चार्जेस तो नहीं है, कहीं किसी अदालत द्वारा उसके ऊपर कोई वारंट वगैरह तो नहीं है। इन तमाम चीज़ों की जांच की जाती है Police Verification में। ऐसे में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रॉपर जो है पूरी तरीके से कि आपका passport का जो आ, Police Verification है वो किस तरीके से किया जाता है और आपको कौन-कौन से स्टेप्स अपनाने होते हैं ताकि ईजिली जो है और बहुत ही अच्छे तरीके से आपका Police Verification हो जाए, और कौन-कौन सी गलतियां ऐसी हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए जिससे कि जो है भविष्य में आपको मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाए और आपका जो Police Verification है वो नेगेटिव या फिर एडवर्स चला जाए। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे जो है passport बनवाने में टोटल तीन, तीन स्टेप्स फॉलो करने होते हैं किसी भी इंडिविजुअल को। अगर आप बिल्कुल फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं तब भी, या फिर आपका passport ऑलरेडी बना हुआ है अगर उसे रिन्यू करवाना है या फिर रीइशू करवाना है, रीज़न कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपको ये जो तीन महत्वपूर्ण स्टेप्स हैं वो फॉलो करने ही पड़ते हैं। आ, जिसमें पहला जो है आ, स्टेप है वो काफ़ी कॉमन है, आप सभी जानते हैं। उसके लिए जो है आपका जो passport डिपार्टमेंट का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, उस पर आपको जो है लॉगिन करना होता है, बाकायदा एक आईडी बनानी होती है, ठीक है। आ, जिस तरीके से आप फेसबुक का आपका आईडी होता है, मतलब कि एक यूज़र आईडी और एक पासवर्ड होता है, ठीक उसी तरीके से आपको एक आईडी बनानी होती है और आपको एक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना होता है जिसमें बाकायदा आपसे सारी डिटेल्स ली जाती है। और दोस्तों पहला स्टेप मैं यही बोलूँगा कि आप हर एक जो भी आप वहाँ पे डिटेल फिल कर रहे हैं ना, हर एक डिटेल को काफ़ी बारीकी से भरें, काफ़ी अच्छी तरीके से भरें, डबल क्रॉस चेक कर लें। बाकायदा आप अपने नाम का स्पेलिंग, अपने सरनेम का स्पेलिंग, आप अपना जो डेट ऑफ बर्थ भर रहे हैं वो, अपने फादर नेम, मदर नेम और अपना साथ ही साथ जो आपका एड्रेस है। कहने का मतलब मेरा दोस्तों ये है कि आपको हर एक इन्फॉर्मेशन जो आप वहाँ पे भर रहे हैं बिल्कुल टू द पॉइंट, बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए। और आपको उस कॉलम में passport एप्लीकेशन में सेम टू सेम वही डिटेल्स भरने हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, वही जो है डिटेल्स भरने हैं जो आपके आईडी कार्ड्स पे, जो आपके डॉक्यूमेंट्स पे हो। आपको अपनी ओर से कभी भी स्मार्ट नहीं बनना है, अपनी ओर से कभी भी कोई एडिशनल जानकारी नहीं देनी है। जो आपके आईडी प्रूफ पे है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स पे है, वही सही है। मान लेते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट पे कुछ स्पेलिंग गलत भी है, तब भी आपको वही स्पेलिंग भरना है, क्योंकि डॉक्यूमेंट कभी गलत नहीं होता है। जैसे मान लेते हैं कि मेरा नाम सनी है, एस यू एन वाई, वही मेरे सभी डॉक्यूमेंट पे डबल वाई हो गया है, मतलब सनी में डबल वाई, तो अब मैं उसी नाम से जाना चाहूँगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि रियल में क्या है। जो डॉक्यूमेंट पे मेरा बन के आ गया है, जो मेरे मार्कशीट पे आ चुका है, जो मेरे पैन कार्ड पे, आधार कार्ड पे जो भी स्पेलिंग, जो भी डिटेल्स आ गई हैं, वही जो है अब सच्चाई है और आपको उसी सच्चाई के साथ चलना है। मतलब कहने का मतलब ये है कि आपको अपनी ओर से कोई भी करेक्शन नहीं करना है, अपनी ओर से कोई भी एक्स्ट्रा कॉलम, एक्स्ट्रा कॉमा, यहाँ तक कि एक फुल स्टॉप भी खुद से नहीं भरना है। आपके पते के प्रमाण में, लाइक आपके आधार कार्ड पे जो भी आपका पता है, आपको सेम टू सेम वही उतार देना है। ये नहीं कि यार यहाँ पे एक चौराहे का नाम मैं और ऐड कर देता हूँ, एक और मैं जो है कुछ और ऐड कर देता हूँ ताकि आसानी से ना, आपको वो गलती नहीं करना है। जो आपके आधार कार्ड पे जो है वही आपका पता है और आपको उसी को लेके आगे चलना है। अगर आपको उसमें कुछ मिसमैच लगता है कि नहीं यार ये मेरा पता गलत है, तो आप आधार अपना अपडेट करवा लें, आप अपना डॉक्यूमेंट में सुधार करवा लें, लेकिन जो डॉक्यूमेंट पे है आपको वही लेकर चलना है। दोस्तों मेरे कहने का मतलब यह है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म में सिर्फ और सिर्फ वही चीज़ें भरनी है जो कि एक्चुअल में एग्जिस्ट करती हो, ठीक है। आपको हवा हवाई या फिर अपनी ओर से कोई भी चीज़ें ऐड नहीं करनी है। ताकि ये किस लिए मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जो अगला पार्ट जो कि स्टेप नंबर टू होता है वो होता है फिजिकल अपॉइंटमेंट का। क्योंकि अभी तक तो आपने ऑनलाइन अप्लाई किया, आप खुद से भी मोबाइल से किए होंगे, लैपटॉप से किए होंगे, या फिर आप साइबर कैफे से किए होंगे, तो आपकी, आपके डिटेल्स तो उसके पास ऑलरेडी चले गए, लेकिन आपका एक फिजिकल वेरिफिकेशन भी तो होना चाहिए ना कि एक्चुअल में ये बंदा है भी या नहीं है। तो इसके लिए क्या होता है कि आपको जो है अपॉइंटमेंट लेनी होती है और आपको जाना होता है पीएसके, passport सेवा केंद्र, जो कि एक बाकायदा एक ऑफिस होता है, डेडिकेटेड ऑफिस होता है, जहां पे आपके सभी डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने डिटेल भरे हैं एप्लीकेशन फॉर्म में, उन उसके रिगार्डिंग उसके बिहाफ पे आपके सभी डॉक्यूमेंट्स को चेक किए जाते हैं, ठीक है। लाइक आपने जो पता भरा है तो वो आपका डॉक्यूमेंट्स पे पता है या नहीं, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, उससे रिलेटेड जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे, आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, टेंथ का मार्कशीट वगैरह को चेक किया जाता है। और साथ ही साथ जो सबसे महत्वपूर्ण होता है आपका एक passport साइज का फोटो, ठीक है। अब बाकी passport पे तो फोटो तो होगा ही, तो आपका जो है वहाँ पे फोटो लिया जाता है, ठीक है। बायोमेट्रिक्स वगैरह लिए जाते हैं जो आधार कार्ड से मैच होना जरूरी है। चलो जी, ये सब चीज़ तो हो गया, मतलब ये कि आपके डिटेल्स जो है passport डिपार्टमेंट के पास चले गए, आपका फ़ोटो वगैरह सब कुछ क्लिक हो गया। अब बात आती है ये चेक करने का कि आप आपने सभी डिटेल तो वहां पे भर दी, आपका फोटो वगैरह सब कुछ बिल्कुल एक्यूरेट हो गया, लेकिन अब बारी आती है ये चेक करने का कि हाँ आप सही में passport जो है वो डिजर्व करते हैं या नहीं। वो इस बेसिस पे तो आपको नहीं दे देंगे कि हाँ आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा, आप यहाँ आ गए तब लो जी passport, नहीं, क्योंकि passport जो है काफ़ी सेंसिटिव डॉक्यूमेंट होता है, काफ़ी हाईली कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। क्योंकि आप इसको लेकर अब्रॉड ट्रेवल करने वाले हैं, आप इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाले हैं, आपका वहाँ पे नेचर और बिहेवियर कैसा होगा ये इंडिया का जो रिलेशन है उस पर्टिकुलर कंट्री से ये तय करता है, ठीक है। तो इसके लिए जो पहला क्राइटेरिया होता है आपका नेशनैलिटी, ठीक है, आपकी नागरिकता। भारत का passport सिर्फ और सिर्फ भारतीय लोगों को ही दिया जाता है, ठीक है। अब अगर आप नेपाली हैं, आप क्योंकि इंडिया में तो नेपाली लोगों को रहने का पूरा छूट है, आप आराम से आइए, यहाँ रहिए, मोमोज वगैरह बेचिए, काम कीजिए, कुछ भी कर सकते हैं, है ना। लेकिन आप भारत के नागरिक तो नहीं हैं, यहाँ रहने से कोई नागरिक नहीं हो जाता है। नागरिकता का एक अलग विषय है, ठीक है, जो भारत का प्रॉपर भारतीय है, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि इस चीज़ को चेक करने के लिए कि जो अप्लीकेंट है, जिसने अप्लाई किया है, कहीं ये कोई नेपाली तो नहीं है, कहीं ये कोई बांग्लादेशी तो नहीं है, तो इसको क्रॉस चेक कैसे होगा, इसका वेरिफिकेशन कैसे होगा। अब passport ऑफिस वाले तो ये कर नहीं सकते, उसके हाथ में तो कुछ पावर है नहीं। तो इसके लिए ये जो जिम्मेदारी है ये दी जाती है भारतीय पुलिस को। जो ये आपका जो भी आपका नज़दीकी थाना होगा, आप जहाँ पे रहते हैं, जहाँ पे आपका एड्रेस है, तो वो किसी न किसी थाने के अंडर में आता होगा। तो उस थाने में जो है आपकी फाइल जाएगी, आ, उनसे ये रिक्वेस्ट किया जाएगा कि ये जो अप्लीकेंट है, जिसका एड्रेस ये है, इसका नाम ये है, इसका जो है आप Police Verification कीजिए। अब ये बात आ गई पुलिस वालों पे, उनके थाने में आपका डिटेल चला आया। तो अब क्या होगा कि उनका एक लोकल इंटेलिजेंस यूनिट होता है जिसको एल आई यू बोलते हैं, एक सी I D भी बोल सकते हैं आप। वो अपना इंटरनली ये पता लगाती है कि आ, वो तो सर नेम से ही पता चल जाता है, ठीक है। जैसे कि अगर आपका सरनेम थापा है तो डाउट हो जाता है कि कहीं नेपाली तो नहीं है, तो उस पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा फोकस करना पड़ता है, ठीक है। वही अगर आप तिवारी हैं, मिश्रा हैं, गुप्ता हैं, तो नाम से ही लग रहा है यार ये तो इंडियन है, है कि नहीं। मतलब कुछ कुछ टाइटल तो ऐसे होते हैं, सरनेम ऐसे होते हैं जो कि इंडियन ही है। यादव हो गया, सिंह हो गया, ये सभी जो है इंडियन है।
तो इस तरीके से उनकी नागरिकता को वो लोग इंटेलिजेंस के थ्रू पता लगा लेते हैं। अब बारी आती है कि यार कहीं इसके ऊपर कुछ पेंडिंग क्रिमिनल चार्जेस तो नहीं होंगे, है ना, कहीं ये इसके ऊपर कुछ वारंट वगैरह हो या फिर जमानत पे तो बाहर नहीं है कि ये विदेश भाग जाए। तो क्या है उनका अपना एक पोर्टल होता है, पुलिस का नेशनल क्राइम एक डेटाबेस होता है, जहाँ पे वो आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ डाल के चेक कर लेते हैं, क्योंकि अगर किसी का कुछ क्रिमिनल रिकॉर्ड होता है, कुछ क्रिमिनल हिस्ट्री होते हैं, तो वो सारा डेटा जो है वहाँ पे फीड रहता है, तो वो वहाँ से जो है आपके इन्फॉर्मेशन को फेच आउट कर लेते हैं। और जैसे ही उन्हें कुछ पता चलता है कि नहीं इसके ऊपर जो है आ, फलाना थाने में एफआईआर है, फलाना दिन में, फलाना स्टेट में, क्योंकि वो एक कंबाइंड डेटाबेस होता है। अगर इंडिया के किसी भी थाने में आपके ऊपर कुछ एफआईआर है तो वो ऑटोमेटिकली जो है वहाँ पे कैच हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप ना सोचें कि अगर आपका किसी, आप किसी दूसरे ज़िले में, किसी दूसरे स्टेट में कुछ लफड़ा किए हुए हैं तो यहाँ पता नहीं चलेगा, वो पता चल जाता है, ठीक है। अब ये दोनों चीज़ें में तो आप बिल्कुल अब क्लियर हो गए कि नहीं ये इंडियन भी है और इसके ऊपर कोई भी जो है पेंडिंग क्रिमिनल चार्जेस तो नहीं है। अब अब बारी आती है कि आपने जो पता अपना दिया है, जो आपने अपना एड्रेस दिया है, एक्चुअल में आप वहाँ पे रहते हैं या नहीं। यहाँ पे भी पेज है, यहाँ पे भी टेक्निकली थोड़ा सा एक ये है कि आप रह रहे हैं, ठीक है, कहीं वो आप किराए पे तो नहीं रह रहे हैं। अब जाहिर सी बात है अगर आप किराए पे रह रहे हैं तो वो घर का ऑनर कोई और है, उस घर का मालिक कोई कोई और है, तो वो जो आपने एड्रेस दिया है वो आपका अपना तो हो नहीं सकता, तो वो सिर्फ आपका करेंट एड्रेस हो सकता है। वहां पे ये चेक होगा कि आपने परमानेंट एड्रेस में अपना परमानेंट एड्रेस दिया है या नहीं। आप चीज़ों को समझिए, अगर आपने अपना रेंट वाला एड्रेस दे रखा है, अगर आप किराए पे रह रहे हैं, तो वो एड्रेस सिर्फ और सिर्फ आपके करेंट एड्रेस वाले कॉलम में ही होना चाहिए। अगर आपने परमानेंट वाले में भी सेम वही दे डाल रखा है जो आपका रेंट वाला एड्रेस है, तो जो है 110% आपका जो वेरिफिकेशन है वो फेल हो जाएगा, क्योंकि उनके पास आपका एक्चुअल रिकॉर्ड नहीं है, आप प्रॉपर कहाँ से हैं। इसीलिए दोस्तों मैं एडवाइस देता हूँ, मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस में बताए भी हैं कि आपको हमेशा जब भी ऐसा सिचुएशन हो, जब आप रेंट पे रहते हो, तो आपका परमानेंट एड्रेस में आपको अपना परमानेंट एड्रेस देना है। इसीलिए कॉलम में वहाँ पे दो एड्रेस का व्यवस्था किया गया है ताकि किसी को कोई असुविधा ना हो। लेकिन लोग गलती कर बैठते हैं, लोग बोलते हैं यार क्या ही पता चलेगा, मेरे पास तो रेंट एग्रीमेंट है। तो यार रेंट एग्रीमेंट तो ग्यारह महीनों का ही होता है, ग्यारह महीने बाद तो तुम कहीं और घसक जाओगे, फिर उसके बाद तुम्हारी तलाशी कहाँ ली जाएगी, ठीक है। तो पहला गलती लोग यही करते हैं जो आपको नहीं करना है। अगर आप रेंट पे रहते हैं तो आपको अपना परमानेंट एड्रेस, आपको अपना प्रॉपर एड्रेस देना होगा जहां से आप एक्चुअल में बिलोंग करते हैं। वही अगर आपका अपना घर है, जो अपने एड्रेस में जहां पे आप रह रहे हैं, जहां पे वेरिफिकेशन करना है, वो प्रॉपर्टी आपकी अपनी है, आपके फादर की है, तब तो यहाँ पे आप परमानेंट और जो करेंट एड्रेस होगा, नेचुरल सी बात है, दोनों सेम ही होगा, ठीक है। तो ये गलती नहीं करना है।
अब उसके बाद क्या है कि जब पुलिस वाले जो है आपके घर पे आएंगे, पहले वो लोग कॉल कर लेते हैं कि यहाँ जो है आपका एप्लीकेशन आया हुआ है, हमें आपका जो है फिजिकल वेरिफिकेशन करना है। तो वो आप अपने अपने हिसाब से आपको टाइम बता देंगे, तो आपको वहाँ पे प्रेजेंट रहना है। दोस्तों ये भी मस्ट है, बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि वो एड्रेस दे देते हैं और वो गायब रहते हैं। अगर वो पुलिस वाले आपके घर पे आए, अगर आप वहाँ पे प्रेजेंट नहीं पाए गए तो आपका वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आपको अपने एड्रेस पे फिजिकली आपको वहाँ पे मौजूद रहना ज़रूरी है। अब यहाँ पे बात आती है जी कि डॉक्यूमेंट कौन-कौन से रिक्वायर्ड होते हैं आ, आ, Police Verification में, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हमसे मांगे जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है, वेरी करता है स्टेट के ऊपर। अगर आप नॉर्थ ईस्ट से हैं, अगर आप वेस्ट बंगाल से हैं, तो आपसे बहुत तरह के डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे, क्योंकि वो एक सेंसिटिव एरिया है, बॉर्डर से घिरा हुआ एरिया है, बहुत सारे बांग्लादेशी लोग वहाँ से इंटर कर गए हैं और उन्होंने पैसे वैसे दे के आधार वाधार भी बनवा रखा है। तो अपने देश का जो इंटेलिजेंस है ना, वो जो है आ, एरिया वाइज जो है उसने अलग अलग नियम कानून बना रखे हैं। वही अगर आप बिल्कुल सेंटर से हैं, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र जो कि बॉर्डर एरिया नहीं है, तो वहाँ पे एडिशनल डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाते हैं। लेकिन फिर भी कम से कम जो है पूरा प्रॉपर रूप से आपको अपने पते का प्रूफ देना होता है। आधार कार्ड तो आप देंगे ही देंगे, साथ ही साथ बिजली का बिल भी मांग सकते हैं, वाटर बिल भी मांग सकते हैं, वोटर लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, तमाम इन सभी चीज़ों की जांच की जाती है। मकसद यही होता है चेक करने का कि हाँ यार इसकी नेशनैलिटी और इसकी ओरिजिनलिटी, बस अगर आप इन दो चीज़ों पे खरे उतर गए तो फिर यहाँ पे कोई दिक्कत का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो इस तरीके से दोस्तों फिजिकल Police Verification होता है और उसके बाद जो है वो आगे रिपोर्ट भेजते हैं अपना एसपी ऑफिस में, और एसपी ऑफिस में भी एक अलग से उनकी टीम होती है, सीआईडी टीम होती है, जो एक बार फिर से क्रॉस चेक करते हैं। और जाहिर सी बात है अगर आपका Police Verification लोकल थाने द्वारा ठीक से हो चुका है तो फिर आगे कोई दिक्कत नहीं होती है। और उसके बाद जो है जैसे ही आपका जो वेरिफिकेशन रिपोर्ट है वो आगे भेजा जाता है आपके रिस्पेक्टिव आरपीओ में, उसके बाद जो है आपका passport का प्रिंटिंग, लेमिनेशन और डिस्पैचमेंट कर दिया जाता है। सो दोस्तों ये था टेक्निकली पूरा step by step की एप्लीकेशन ऑनलाइन करने से लेकर फिजिकल वेरिफिकेशन पूरी तरीके से डन होने में ये सभी प्रतिक्रियाएं होती है, प्रक्रियाएं पूरी की जाती हैं। और आपको कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए अपने एड्रेस में, कौन-कौन से जो है आपको जो है सावधानी रखना चाहिए। आशा और उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा और अगर आप passport बनवाने जा रहे हैं तो ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही काम का होगा। इसके अपार्ट फ्रॉम that guys, अगर आपके मन में कुछ और क्वेश्चन है, किसी प्रकार का कोई और इशू अगर आप फेस कर रहे हैं passport को लेकर, तो बेशक आप मुझे कमेंट बॉक्स में मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। आ, साथ ही साथ आ, चैनल के अबाउट सेक्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है, जहां पे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आ, मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के सवालों का जवाब देने में। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद।